Hello friends, UPSC exam by Ravi YouTube channel में आपका स्वागत है। सो, आज हम क्लास इलेवेंथ history का फिफ्थ चैप्टर यहाँ पे करेंगे, nomadic empire के बारे में यहाँ पे डिटेल में जानेंगे। सो, यहाँ पे जितना भी चैप्टर है यहाँ पे ये सभी टॉपिक्स हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं। इसी चैप्टर में हम यहाँ पे फिफ्थ चैप्टर हम कंप्लीट करेंगे। सो, चलिए यहाँ पे सबसे पहले देख लेते हैं कि nomadic empires, यहाँ पे हमेशा ही कॉन्ट्राडिक्टरी यहाँ पे एक वर्ड रहा है nomadic empires. So nomads, nomads का मतलब क्या होता है? वॉन्डरर, मतलब कि चलवासी, मतलब कि जो चरवाहे होते हैं जो एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हैं अपने जो पशुओं को लेकर, ठीक है। तो यहाँ पे वो क्यों मूव करते हैं? जहाँ पे उन्हें अच्छी घास पशुओं के लिए मिल जाए या पानी, अच्छी यहाँ पे सुविधाएं यहाँ पे मिल जाए, तभी वो उस जगह पे यहाँ पे मूव करना पसंद करते हैं, ठीक है। तो एम्पायर, अगर हम एम्पायर की बात करें, एम्पायर का मतलब क्या होता है? यहाँ पे एक फिक्स्ड टेरिटरी होता है, मतलब कि जहाँ पे सभी मटेरियल्स यहाँ पे रिसोर्सेज अवेलेबल हों, एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप वहाँ पे देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे उसे हम क्या बोलेंगे कि एम्पायर बोलेंगे। क्लियर है? तो nomadic empire हमेशा से ये कॉन्ट्राडिक्टरी रहा है। सो इसी के बारे में हम देखेंगे कि किस प्रकार से ये जो एक नोमैडिक यहाँ पे ट्राइब हुआ करती थी, किस प्रकार से इन्होंने अपने एम्पायर को इस्टेब्लिश करा था। सो लास्ट चैप्टर में हमने सेंट्रल इस्लामिक लैंड्स के बारे में देखा था। तो यहाँ पे ओरिजिन देखा था हमने कि बेदुइन जो नोमैडिक ट्रेडिशंस था यहाँ पे अरेबियन पेनिनसुला में, सो इसके बारे में हमने देखा था लास्ट चैप्टर में डिटेल में। सो हम यहाँ पे स्टडी करेंगे कि जो मंगोल ट्राइब्स है यहाँ पे सेंट्रल एशिया की, तो उन्होंने यहाँ पे किस प्रकार से ट्रांस कॉन्टिनेंटल एम्पायर यहाँ पे स्टैब्लिश करा था। ट्रांस कॉन्टिनेंटल मतलब कि जैसे यहाँ पे एक एशिया कॉन्टिनेंट्स है, ठीक है, तो यहाँ पे चाइना के ऊपर मंगोलिया आपको देखने को मिलेगा आज के समय में प्रेजेंट ही। तो इन्होंने यहाँ पे यूरोप में भी बहुत सारे ऐसे एरियाज है जहाँ पे इन्होंने कब्जा करना शुरू किया था, ठीक है। तो यहाँ पे एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट जा रहे हैं, ट्रांस कॉन्टिनेंटल एम्पायर इनके द्वारा स्टैब्लिश किया गया था under the leadership of Genghis Khan. तो इसने यहाँ पे यूरोप हो गया, एशिया हो गया, ठीक है, दोनों को मिला के क्या बोला जाता है? यूरेशिया बोला जाता है। एशिया प्लस यूरोप दोनों को मिला के यूरेशिया बोला जाता है। क्लियर है? सो थर्टींथ एंड फोर्टीन्थ सेंचुरी में तो यहाँ पे इनके द्वारा ये काफी ज्यादा इनका जो एम्पायर था वो फैला था। तो हम यहाँ पे देखेंगे कि चंगेज खान के द्वारा यहाँ पे बहुत ज़्यादा मारकाट यहाँ पे की जाती है इसके द्वारा। सो लाखों करोड़ों की संख्या में लोगों को मारा जाता है यहाँ पे। तो उस समय में यहाँ पे पहले कोई ऑफिशियली यहाँ पे इस प्रकार का कोई रिकॉर्ड था नहीं, ठीक है। अनऑफिशियल बेसिस के ऊपर यहाँ पे एक देखा जाता है कि यहाँ पे चंगेज खान के द्वारा बहुत ज़्यादा मारकाट की गई थी। अगर हम कंपेयर करें हिटलर के साथ, तो हिटलर यहाँ पे वर्ल्ड वॉर टू हुई थी, तो इसके द्वारा यहाँ पे छः करोड़ यहूदियों को मरवाया गया था। क्लियर है। तो इसी प्रकार से यहाँ पे चंगेज खान के द्वारा भी बहुत सारे यहाँ पे लोगों को करोड़ों की संख्या में यहाँ पे मरवाया गया था, ठीक है, मारा गया था। सो, चलिए सो नेक्स्ट यहाँ पे सोर्सेज के बारे में देखें, जो स्टेपी डेवलपर्स थे यहाँ पे, इनके द्वारा कोई भी अपना लिटरेचर यहाँ पे प्रोड्यूस नहीं किया गया। सो, यहाँ पे हमें किस प्रकार से पता लगता है कि यहाँ पे तो ये वाला जो एरिया था, यहाँ पे जो क्रॉनिकल्स हो गया या ट्रैवलॉग्स हो गया या डॉक्यूमेंट्स हो गया, यहाँ पे भी जो भी प्रोड्यूस किए गए हैं यहाँ पे सिटी बेस्ड लिटरेचर के ऊपर, सो वहाँ से हमें मिलता है। तो क्या क्या होता था कि यहाँ पे जैसे ये मंगोल एरिया है तो इनके द्वारा यहाँ पे रूल किया जाता था। बहुत सारे जो यहाँ पे ट्रैवलर्स यहाँ पे आया करते थे या जो या जो हिस्टोरियंस यहाँ पे आया करते थे, उनके द्वारा यहाँ पे जो भी चीज़ों को देखा गया वो लिखा जाता था इनके अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। तो यहाँ पे कोई परमानेंटली इस समय में यहाँ पे कोई इनके अपने हिस्टोरियंस या जो ट्रैवलर्स, ठीक है, या क्रॉनिकलर्स यहाँ पे नहीं थे कि वो ये जो ये जो लिटरेचर है उसको लिख पाएँ। क्लियर है। सो यहाँ पे जो ऑथर्स हैं, यहाँ पे जो ऑथर्स हैं इनके द्वारा यहाँ पे जो भी मटेरियल यहाँ पे प्रोड्यूस किया गया उन्हें यहाँ पे हमेशा इन्हें इग्नोर किया जाता था। इन्हें यहाँ पे जो इनकी एक रिपोर्ट तैयार की जाती थी वो बायस्ड बेसिस के ऊपर यहाँ पे इनकी जो रिपोर्ट है वो तैयार की जाती थी। यहाँ पे पक्षपात यहाँ पे किया जाता था कुछ ना कुछ, ठीक है। तो इस प्रकार के यहाँ पे हमें देखने को मिलेंगे सोर्सेज। मोस्ट आउटस्टैंडिंग सोर्सेज यहाँ पे जो मंगोल्स के देखने को मिलेंगे, सो इगो डी रेचिविट्स, सो इनके द्वारा जो सीक्रेट history ऑफ मंगोल्स, यहाँ पे हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन देखने को मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पे इनके द्वारा यहाँ पे ये मंगोल्स की history यहाँ पे इनके द्वारा लिखी गई है। और दूसरा यहाँ पे जो ट्रैवलॉग्स ऑफ मार्को पोलो, तो यहाँ पे ये जो बुक है, सो यहाँ से हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे देखने को मिलती है। क्लियर है। तो यहाँ पे जो history है मंगोल एम्पायर की, यहाँ पे बहुत सारी लैंग्वेजेस में देखने को मिलेगी। चाइनीज हो गया, Mongolian, Persian, Latin, French, Russian, Arabic, ठीक है। सो ये बहुत सारी लैंग्वेजेस में आपको देखने को मिलेगी। सो चलिए यहाँ पे नेक्स्ट मूव करते हैं। नेक्स्ट हम इंट्रोडक्शन पार्ट यहाँ पे देख लेते हैं। चंगेज खान, यहाँ पे इनके द्वारा जित पहले क्या था कि बहुत छोटी छोटी यहाँ पे ट्राइब्स यहाँ पे टुकड़ों में यहाँ पे विभाजित थी। यहाँ पे ये एक दूसरे को यहाँ पे बिल्कुल भी साथ में यहाँ पे नहीं रहते थे। जैसे कि यहाँ पे एक ये ग्रुप है, यहाँ पे इस ग्रुप में जैसे ट्वेंटी टू यहाँ पे फिफ्टी यहाँ पे मेंबर रहते हैं, एक दूसरा ग्रुप हुआ करता था, तीसरा ग्रुप, यहाँ पे अलग अलग यहाँ पे छोटे छोटे टुकड़ों में ये डिवाइडेड थे यहाँ पे। क्लियर है। तो इन सभी को यहाँ पे चंगेज खान के द्वारा यहाँ पे इकट्ठा किया गया यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे मंगोल हो गया, तुर्कीज यहाँ पे जो ट्राइब्स हो गए, इन सभी को यहाँ पे जो यूनाइट किया गया था वो चंगेज खान के द्वारा किया गया था। सो मंगोल ट्राइब्स यहाँ पे जो स्टेपीज है सेंट्रल एशिया के, तो यहाँ पे रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो स्टेपीज आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, ये जो स्टेपीज एरिया, ठीक है, तो यहाँ पे देखने को मिलेंगे। सो ये this one Genghis Khan, तो आप इनकी फोटो यहाँ पे देख सकते हैं। तो इनके द्वारा जो एरियाज कॉन्कर्ड किए गए थे, जो जीते गए थे, वो था यहाँ पे नॉर्थ चाइना। सबसे पहले नॉर्थ चाइना इसे कॉन्कर किया गया था, ट्रांस ऑक्सियाना किया गया था, फिर यहाँ पे अफगानिस्तान हो गया, ईस्टर्न ईरान हो गया, रशियन स्टेपीज, ठीक है, तो ये सारे एरियाज यहाँ पे कॉन्कर किए गए थे। सो यहाँ पे हम वर्ल्ड मैप में देख लेते हैं। सो यहाँ पे जो नॉर्थ चाइना ये ऊपर वाला हिस्सा हो गया, सो मंगोलिया, ठीक है, यहाँ पे तो ये रहते थे जिसकी हम बात कर रहे हैं। रशिया ये ऊपर वाला हिस्सा हो गया यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ पे ये तो अफगानिस्तान यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है, ये पाकिस्तान के ऊपर आपको अफगानिस्तान देखने को मिलेगा, इसके साथ में यहाँ पे ईरान देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ट्रांस ऑक्सियाना यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो ट्रांस ऑक्सियाना पहले हुआ करता था, एंशिएंट नेम जो था यहाँ पे, तो यहाँ पे ये जो लोअर सेंट्रल एशिया था यहाँ पे, तो मॉडर्न डे यहाँ पे ईस्टर्न उज्बेकिस्तान हो गया, तजाकिस्तान हो गया, या सदर्न जो कजाकिस्तान हो गया, सदर्न जो जो क्राइगिस्तान हो गया, यहाँ पे ये जितने भी एरियाज हैं इन सभी का मिलके यहाँ पे बना होता है यहाँ पे ट्रांस ऑक्सियाना। क्लियर है, तो इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो चंगेज खान यहाँ पे जो इसके जो ग्रैंडसन थे, इसके जो पोते थे मोंक के, तो यहाँ पे इनके द्वारा फ्रेंच रूलर जो थे लुइस नाइन, तो इन्हें यहाँ पे वार्न किया गया था कि यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है, अगर तुम हमारे ऊपर अटैक करते हो तो हम तुम्हारा बिल्कुल ही यहाँ पे जो एम्पायर है उसे, एरिया उसे हम बिल्कुल ही नष्ट कर देंगे। तो ये यहाँ पे एक तरह से जो धमकी है वो मोंग के, यानी कि जो चंगेज खान का जो पोता था, इसके बारे में हम आगे देखेंगे, जो इनके उत्तराधिकारी थे, तो इनके द्वारा यहाँ पे दी गई। उसके बाद जो बाटू, जो बाटू था यहाँ पे, इनके द्वारा एक कैंपेन चलाया गया था 1236 टू 41 तक। तो यहाँ पे ये जो चंगेज खान के यहाँ पे जो दूसरे यहाँ पे पोते थे, तो इनके द्वारा जो रशियन था यहाँ पे, रशिया से यहाँ पे लेके जो मॉस्को तक, मॉस्को जो एरिया यहाँ पे जो इसकी कैपिटल यहाँ पे रशिया के देखने को मिलेगी, इसे बिल्कुल यहाँ पे बर्बाद कर दिया गया था यहाँ पे। और उसके बाद जो पोलैंड, हंगरी और यहाँ पे वियना के आउटसाइड यहाँ पे कैंप लगाया था, ठीक है, इन एरिया को यहाँ पे कब्जा कर लिया था यहाँ पे बाटू ने। तो इसके बारे में भी हम आगे देखेंगे, इनके जो उत्तराधिकारी थे। क्लियर है, तो यहाँ पे हम देख चुके हैं। सो इस चैनल के ऊपर आपको क्लास सिक्स से लेके ट्वेल्व तक के सभी सब्जेक्ट यहाँ पे देखने को मिलेंगे, साइंस सेवन से लेके टेंथ तक की स्पोकन कोर्स, ये सभी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे इस चैनल के ऊपर। तो यहाँ पे capture of Bukhara, so Bukhara 1220 AD में यहाँ पे तो इसे नष्ट किया गया था, इसके बारे में हम देख लेते हैं। सो बुखारा को यहाँ पे 1220 में कैप्चर किया गया था, इसकी जो दीवारें हैं इसे गिरा दिया गया था, इसे यहाँ पे जला दिया गया था, यहाँ पे लोगों को बिल्कुल ही मार डाला गया था और इन्हें लूट लिया गया था और बाद में ये चले गए थे। सो ऐसा यहाँ पे जो जुवैनी, यहाँ पे जो पर्शियन क्रॉनिकलर यहाँ पे इसमें लिखा हुआ है मंगोल रूलर्स के बारे में कि किस प्रकार से इनके द्वारा ये तहस नहस यहाँ पे किया गया था। सो चंगेज़ खान यहाँ पे जो फेस्टिवल ग्राउंड में ये गए, वहाँ पे जो रिच रेजिडेंट्स यहाँ पे जो सिटी के थे वहाँ पे बुलाया, यहाँ पे वो इकट्ठे हुए। तो इन्होंने यहाँ पे कहा कि यहाँ पे लोगों को कि तुम जानते हो कि यहाँ पे कि तुम लोगों के द्वारा बहुत सारे पाप किए गए हैं और इनमें से यहाँ पे जो बड़े लोग हैं यहाँ पे उनके द्वारा भी बहुत ज़्यादा बड़े बड़े यहाँ पे पाप किए गए हैं। तो ऐसे में यहाँ पे अगर तुम लोगों के द्वारा पाप ना किए जाते तो यहाँ पे ईश्वर ने मुझे तुम लोगों को पनिश करने के लिए यहाँ पे नहीं भेजा होता, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पे बहुत सारे लोगों को यहाँ पे मारा काटा गया था चंगेज़ खान के द्वारा इस एरिया में, बुखारा में, ठीक है। तो यहाँ पे एक आदमी यहाँ से भाग जाता है, ठीक है, खुरासान भाग जाता है, तो उसके द्वारा ये सभी बातें यहाँ पे बोली जाती है जो लिखी जाती हैं, क्लियर है। तो इस प्रकार का यहाँ पे ये हड़कंप यहाँ पे मचाया गया था तो बुखारा में, ठीक है। तो यहाँ पे जो वॉर वगैरह होती है तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं जो युद्ध वगैरह इनके द्वारा। सो नेक्स्ट टॉपिक हम यहाँ पे देखेंगे सोशल एंड पॉलिटिकल बैकग्राउंड के बारे में। तो यहाँ पे ततार्स, खितान, मंचूस, तो ये ईस्टर्न साइड में रहते थे और तुर्किक ट्राइब्स ये वेस्ट साइड में रहते थे और इनके द्वारा जो भाषा बोली जाती थी वो सेम बोली जाती थी। सो यहाँ पे जो कुछ मंगोल्स थे वो थे यहाँ पे पेस्ट्रोलिस्ट, मतलब कि पशुचारक थे, और जो दूसरे थे वो थे यहाँ पे हंटर गैदरर्स, ठीक है, जो शिकार किया करते थे। तो इस प्रकार से तो यहाँ पे जो पेस्ट्रोलिस्ट थे यहाँ पे इनके द्वारा जो horses, sheep, cattle, goats, camels इनकी देखरेख यहाँ पे की जाती थी। और यहाँ पे जो ये नोमैडिक लाइफ अपनी जीवन यहाँ पे व्यतीत किया करते थे स्टेपीज में, यहाँ पे जो सेंट्रल एशिया में देखने को मिलेगा, सो मॉडर्न स्टेट यहाँ पे मंगोलिया, ठीक है, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि अभी हमने यहाँ पे मैप में देखा था, सो मंगोलिया यहाँ पे चाइना के ऊपर ये देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे तो इनके द्वारा क्या होता था कि ये जो अल्टाई माउंटेन्स यहाँ पे जो वेस्ट में देखने को मिलेगा और यहाँ पे अरिड गोबी डेजर्ट ये साउथ में देखने को मिलेगा और यहाँ पे जो रिवर्स देखने को मिलेगी ओनन रिवर्स और सेलंगा रिवर्स ये नॉर्थ और वेस्ट में देखने को मिलेगी, ठीक है। तो इन चीज़ों को वैसे मैं मैप यहाँ पे लेना भूल गया इन चीज़ों को, ठीक है, तो अदरवाइज मैं मैप में भी यहाँ पे दिखाता कहाँ कहाँ पे ये एरियाज हैं। तो यहाँ पे जो हंटर गैदरर्स हैं, तो ये जो पेस्ट्रोलिस्ट यहाँ पे जो रहते हैं, पेस्ट्रोलिस्ट जो रहते हैं इनके नॉर्थ में यहाँ पे ऊपर रहा करते थे ये जो साइबेरियन फॉरेस्ट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो इनका यहाँ पे कोई खेती में इंटरेस्ट बिल्कुल भी नहीं हुआ करता था और ना ही यहाँ पे ये डेंस पॉपुलेशन हुआ करती थी कि जिसकी वजह से ऑब्वियस अगर डेंस पॉपुलेशन देखने को मिलेगी, मतलब कि एक एरिया में बहुत सारे यहाँ पे लोग रहते हैं तो यहाँ पे सिटीज़ का निर्माण होगा। अगर यहाँ पे डेंस पॉपुलेशन नहीं रहती तो यहाँ पे सिटीज़ का निर्माण नहीं होगा, क्लियर है। तो यहाँ पे जो मंगोल थे ये टेंट में रहा करते थे, यहाँ पे ट्रैवल किया करते थे, अपने पशुओं को लेके एक जगह से दूसरी जगह जाया करते थे, विंटर टू समर यहाँ पे जाया करते थे, जहाँ पे पैस्चर लैंड्स होती है वहाँ पे ये जनरली जाया करते थे। सो बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स यहाँ पे इनके बीच में देखने को मिलते थे पैस्चर लैंड्स को लेके यहाँ पे। तो यहाँ पे प्रॉपर इनके द्वारा एक रेड यहाँ पे मारी जाती थी पशुओं की तलाश में, क्लियर है। तो ये सब कुछ यहाँ पे देखा जाता था। सो, यहाँ पे धीरे धीरे क्या होने लगा कि यहाँ पे जो ग्रुप ऑफ फैमिलीज थी यहाँ पे ये एक दूसरे के संपर्क में आने लगी, यहाँ पे इनके बीच में एक मित्रता यहाँ पे जो के संबंध यहाँ पे होने लगे और एक दूसरे की यहाँ पे मदद करने लगे और यहाँ पे इनके द्वारा संघ बनाए जाते थे ये छोटे छोटे। तो यहाँ पे ये छोटे छोटे संघ होते थे और यहाँ पे कोई ज़्यादा लंबे समय तक नहीं यहाँ पे टिकते थे यहाँ पे, क्लियर है। तो इनके बीच में यहाँ पे लड़ाई झगड़ा एक दूसरे के प्रति होता रहता था, ठीक है। तो आगे हम देखेंगे यहाँ पे, तो जो मंगोल सोसाइटी थी यहाँ पे पैट्रियार्कल इन नेचर थी, मतलब कि पितरात्मक। जैसे कि यहाँ पे फादर है उसकी यहाँ पे जितनी भी प्रॉपर्टी आगे उसके सन को मिलेगी, ठीक है। आगे यहाँ पे ये जो इसका जो सन होगा इसकी जितनी भी प्रॉपर्टी आगे इसके सन को मिलेगी, ठीक है। तो ये पैट्रियार्कल सिस्टम यहाँ पे देखने को मिलेगा। तो क्लास इलेवेंथ की जितनी भी प्लेलिस्ट है ये आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वीडियो को फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं है, क्लियर है। सो चलिए नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं और साथ में यहाँ पे यूपीएससी की भी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एंशिएंट history मैंने कवर कर दी है, मिडीवल history कंप्लीट कवर कर दी है यूपीएससी मेंस के लिए यहाँ पे ऐसी नोट्स के साथ, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं हम, नेक्स्ट हम ट्रेड एंड बार्टर सिस्टम के बारे में देख लेते हैं। सो, यहाँ पे जो मंगोल्स और अदर सेंट्रल एशियन जो नोमैड्स थे तो इनके द्वारा व्यापार किया जाता था बार्टर, ठीक है। बार्टर सिस्टम क्या होता है, सपोज करो यहाँ पे दो व्यक्ति है, एक ये व्यक्ति है, एक ये व्यक्ति है, इसके पास गेहूं है, इसके पास चावल है, तो इसे तो चावल की जरूरत है, इसे गेहूं की जरूरत है, तो ये अपने गेहूं इसे दे देगा और इसके बदले इससे चावल ले लेगा। तो ये होता है बार्टर सिस्टम, ठीक है, अदला बदली करना। तो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस आयरन यूटेंसाइल्स, जो आयरन के बर्तन होते हैं ये चाइना से आते थे और यहाँ पे जो मंगोल निवासी थे ये लेते थे, क्लियर है। और यहाँ पे जो मंगोल्स थे, मंगोलियंस थे, इनके पास हॉर्सेस और जो फर, मतलब कि जो जानवरों की खाल होती है, ये एग्रीकल्चर प्रोड्यूस और यूटेंसाइल्स के बदले में चाइना को देते थे, क्लियर है। सो चाइना के पास यहाँ पे एग्रीकल्चर प्रोड्यूस होता था और यहाँ पे जो आयरन के बर्तन होते थे ये होते थे। जो मंगोल्स थे इनके पास यहाँ पे हॉर्सेस और यहाँ पे जो फर्श थी ये होती थी, ठीक है, ये इन्हें दे देते थे और ये चाइना वाले इन्हें दे देते थे, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पे सो <clears throat> इसमें बहुत सारी टेंशन्स यहाँ पे क्रिएट होती थी, ठीक है। किस प्रकार से कि यहाँ पे अब जो स्ट्रॉन्ग है, अब जो मंगोलियंस थे, अब ये क्या थे यहाँ पे, इन्होंने यहाँ पे बहुत सारे संघ बना लिए थे, ठीक है। तो संघ बना लिए थे तो ये ज़्यादा पावरफुल हो चुके थे, जिसकी वजह से ये मिलिट्री जो प्रेशर इनके ऊपर क्रिएट करते थे कि इनसे ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो सके और इनसे यहाँ पे जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस और आयरन यूटेंसाइल्स वो छीन लेते थे और बदले में इन्हें हॉर्सेज या फर ये नहीं दिए जाते थे। क्लियर है? सो ठीक है, ये सब कुछ यहाँ पे किया जाता था। अब जब यहाँ पे इनकी अलाइस टूट जाती थी, मतलब कि ये जो यहाँ पे इनके संग जब टूट जाते थे मंगोलियंस के, तो यहाँ पे जो चाइनीज क्या करते थे, चाइनीज अपना कंट्रोल यहाँ पे इनके ऊपर स्थापित करने की कोशिश किया करते थे। सो इसी प्रकार से यहाँ पे ये सब कुछ काफी लंबे समय से चला। तो चाइनीज जो थे यहाँ पे बहुत ज्यादा दुखी हो चुके थे, तो इन्होंने फोर्टिफिकेशन करना शुरू कर दी। फोर्टिफिकेशन होता है किलेबंदी करना, ठीक है। तो कि यहाँ पे जो मंगोलियंस है वो इंटरफेयर ना करें, तो इनके द्वारा ग्रेट वॉल ऑफ चाइना यहाँ पे बनाई गई, ठीक है। तो ग्रेट वॉल ऑफ चाइना आप यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार की यहाँ पे ये बड़ी बहुत ज्यादा, तो ये इनके द्वारा यहाँ पे बनाई गई थी। <coughs> क्लियर है? तो नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं life and career of Genghis Khan के बारे में देख लेते हैं। सो चंगेज खान का जो जन्म वो 1162 एडी में हुआ था। ये जो ओनन रिवर आपको देखने को मिलेगी, कहाँ पे, ये नॉर्थ में देखने को मिलेगी मंगोलिया के, ठीक है। तो इनका जो ओरिजिनल नेम था वो था तैमुजीन और इनके फादर का जो नेम था वो था येसुगी। और यहाँ पे ये जो क्यात क्लैन हुआ करता था इसके मुखिया हुआ करते थे इनके फादर, ठीक है। तो यहाँ पे जो दूसरा यहाँ पे एक क्लैन हुआ करता था यहाँ पे, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने यहाँ पे इसके फादर को यहाँ पे जहर खिला दिया था, जिसकी वजह से इनके फादर की यहाँ पे मृत्यु हो जाती है। और इनकी माता का नाम है ओलुन एके, इनकी वाइफ का नाम है बोर्टे, ठीक है। तो यहाँ पे इनकी फादर की यहाँ पे मर्डर, यहाँ पे मृत्यु कर दी जाती है यहाँ पे एक दूसरे ट्राइब के द्वारा जब इनकी छोटी एज होती है, ठीक है। सो जहर खिला दिया जाता है। सो इस प्रकार से तो तैमुजीन को यहाँ पे कैप्चर कर लिया जाता है, इसे दास बना लिया जाता है बहुत सालों तक यहाँ पे। तो जल्दी यहाँ पे इसकी मैरिज हो जाती है, जो इसकी वाइफ होती है बोर्टे, तो इसे किडनैप कर लिया जाता है। और यहाँ पे चंगेज खान के द्वारा बहुत सारी फाइट यहाँ पे लड़ी जाती है कि वो अपनी वाइफ को, अपनी पत्नी को उनसे छिड़वा ले। क्लियर है? तो यहाँ पे बहुत सारी कठिनाइयों का सामने करते हुए यहाँ पे इनके द्वारा बहुत सारे इंपॉर्टेंट यहाँ पे फ्रेंड्स यहाँ पे बनाए जाते हैं। उनमें से जो पहले इनके मित्र होते हैं तो पहले इनके मित्र बोकू रचू, ठीक है, बोगू रचू। तो यहाँ पे दूसरे इनके मित्र होते हैं जामुका, ठीक है, यहाँ पे ब्लड ब्रदर यहाँ पे। तो उसके बाद यहाँ पे ओंग खान यहाँ पे इसके तीसरे यहाँ पे ये मित्र होते हैं। तो जामुका यहाँ पे इसके कट्टर दुश्मन बन जाते हैं और जामुका को हराया जाता है तैमोजीन, ठीक है, तैमोजीन यहाँ पे जामुका को हरा देता है किसकी मदद से, ओंग खान की मदद से। अब इससे यहाँ पे जो तैमोजीन है इसका जो आत्मविश्वास है ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। इसके बाद यहाँ पे तैमोजीन के द्वारा अपने फादर की मौत का बदला लिया जाता है। सो यहाँ पे जो एक ततार यहाँ पे एक जो एक क्लैन होता है यहाँ पे, तो उससे यहाँ पे उसे मार दिया जाता है यहाँ पे, ठीक है, जिसने यहाँ पे इसके फादर की मृत्यु की थी। और यहाँ पे और यहाँ पे जो ओंग खान होता है यहाँ पे, ठीक है, तो ये जो केराइट यहाँ पे जो लोगों का ये शासक होता है, ठीक है, तो इसे भी यहाँ पे युद्ध होता है इसके साथ। तो यहाँ पे जो चंगेज़ खान है इनके द्वारा जो मंगोल पीपल है इन्हें रीऑर्गेनाइज किया जाता है, यहाँ पे एक डिसिप्लिन मिलिट्री यहाँ पे बनाई जाती है। तो इनका यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है जो फ्यूचर के यहाँ पे कैंपेन चलाए जाते हैं, यहाँ पे युद्ध किया जाता है, ठीक है। तो इनके द्वारा यहाँ पे सभी को यहाँ पे जो ट्राइब्स हैं उन्हें इकट्ठा किया जाता है, मिलिट्री बनाई जाती है। सो मिलिट्री का इस्तेमाल किया जाता है यहाँ पे अपने एरिया को यहाँ पे बढ़ाने के लिए, एक्सटेंशन के लिए, क्लियर है। तो इनके द्वारा विस्तार की जो नीति है वो अपनाई जाती है। तो जो तैमोजीन होते हैं यहाँ पे ये डोमिनेंट पर्सनैलिटी होते हैं पॉलिटिक्स में, ठीक है, यहाँ पे ये, ठीक है, धीरे धीरे फिर ये राजा बन जाते हैं। तो यहाँ पे जो स्टेपिस लैंड है तो इनके द्वारा यहाँ पे रिकॉग्नाइज की जाती है एक असेंबली यहाँ पे मंगोल की, और उसके यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ पे जो कुरिलताई यहाँ पे इसे बोला जाता है। तो यहाँ पे जो तैमोजीन होते हैं इसे यहाँ पे टाइटल्स दिए जाते हैं, चंगेज खान का टाइटल दिया जाता है, ओशनिक खान का टाइटल दिया जाता है, यूनिवर्सल रूलर का यहाँ पे टाइटल इसे दिया जाता है, क्लियर है। सो चंगेज खान यहाँ पे आगे इसके चार बेटे होते हैं, सो इनके बारे में हम देखेंगे, ठीक है। यूची हो गया, तो जोची, चखेडी, ओकुडेई, ठीक है, आगे यहाँ पे ये राजा बनते हैं। सो चंगेज खान यहाँ पे कहते हैं कि आगे जो इनका तीसरा बेटा यहाँ पे इसे राजा बनाया जाएगा, ठीक है, तो ये बनते हैं। और यहाँ पे तुल्लू या तुल्लोई, ठीक है, तो यहाँ पे ये इनके नेम है। तो चलिए यहाँ पे, सो ये हम देख चुके हैं। सो चलिए यहाँ पे नेक्स्ट मूव करते हैं। सो ये जो आपकी बुक में यहाँ पे डायग्राम दी गई है चंगेज खान, इसके यहाँ पे चार बेटे होते हैं, दिस वन, ठीक है, जिनके बारे में अभी हमने देखा। तो आगे यहाँ पे जो तुलई, यहाँ पे जो तुल्ली होते हैं यहाँ पे आगे इनका ये वंशज यहाँ पे चलता है, ठीक है। तो मोंग के यहाँ पे बनते हैं, ये भी पावरफुल यहाँ पे रूलर बनते हैं। सो इनके बारे में अभी हम देखेंगे। सो अगर आपको नोट्स चाहिए ये पीडीएफ फॉर्मेट में बहुत ही कम कॉस्ट के ऊपर मिल जाएंगे। कमेंट सेक्शन, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेल्स गिवन आप मुझे व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज कर सकते हैं, क्लियर है। तो चलिए यहाँ पे नेक्स्ट मूव करते हैं।
तो नेक्स्ट यहाँ पे जो इनकी कॉन्क्वेस्ट है हम इसके बारे में देखेंगे 1219 से लेके 1222 के बीच में यहाँ पे जो भी कॉन्क्वेस्ट होती है। तो यहाँ पे जब इन्हें टाइटल्स दिए जाते हैं उसके बाद क्या होता है, जो उसी समय में जो चाइना ये तीन हिस्सों में यहाँ पे डिवाइडेड होता है। एक तो है यहाँ पे सी सिया डायनेस्टी, ये जो नॉर्थ वेस्ट में देखने को मिलेगी। एक चिन डायनेस्टी यहाँ पे ये नॉर्थ चाइना में रूल करती है, और एक सुंग डायनेस्टी ये साउथ चाइना में रूल करती है। तो यहाँ पे जो सी सिया डायनेस्टी है अब इसे हराया जाता है 1209 में, और यहाँ पे जो ग्रेट वॉल ऑफ चाइना है अब इसे भी यहाँ पे तोड़ा जाता है 1213 में मंगोल्स के द्वारा। क्लियर है। उसके बाद जो पैकिंग है, पैकिंग यहाँ पे प्रेजेंट डे आपको बीजिंग देखने को मिलेगा। सो चीन डायनेस्टी यहाँ पे रूल करती है और इसे भी लूटा जाता है 1215 में। ठीक है, तो ये मंगोल्स के द्वारा यहाँ पे बिल्कुल तहस नहस इनके द्वारा किया जाता है यहाँ पे भी। सो उसके बाद जो चंगेज खान होते हैं ये मंगोल जो अपने होमलैंड वापस चले जाते हैं 1216 में, और यहाँ पे जो मिलिट्री अफेयर्स होते हैं जो इनके अधीन यहाँ पे काम करते हैं उन्हें यहाँ पे दे के चले जाते हैं कमांड कि अभी यहाँ पे तुम आगे संभालो, अभी मैं यहाँ पे थोड़ा सा ब्रेक लेके आता हूँ। क्लियर है। तो अपने घर चले जाते हैं और इन्हें यहाँ पे सत्ता संभाल दी जाती है। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा, बड़ी यहाँ पे बैटल देखने को मिलती है। सो उसके बाद यहाँ पे जो चीन यहाँ पे डायनेस्टी इसे हरा दिया जाता है 1234 एडी में और इसे जीत लिया जाता है। क्लियर है। तो ये थी स्टोरी यहाँ पे चीन डायनेस्टी की। तो अभी हमने यहाँ पे सिया जो सी सिया डायनेस्टी इसके बारे में देखा और यहाँ पे चीन डायनेस्टी के बारे में भी हमने यहाँ पे देख लिया। क्लियर है। तो इन्हें यहाँ पे हरा दिया जाता है। 1218 में जो मंगोल्स है यहाँ पे जो कारा खियाता अब इसे यहाँ पे डिफीट कर देते हैं, जो कि यहाँ पे तियान शान जो माउंटेन्स है यहाँ पे जो चाइना का नॉर्थ वेस्ट वाला हिस्सा है तो यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको। ठीक है। और यहाँ पे जो आमू डारिया और यहाँ पे जो स्टेट्स तो यहाँ पे ट्रांस ऑक्सियाना, ख्वारिज्म, ठीक है, तो इन सभी को यहाँ पे कैप्चर कर लिया जाता है मंगोल्स के द्वारा 1218 में। तो इनकी यहाँ पे मैं पिक्स लेना भूल गया, लेकिन यहाँ पे जो नोट्स होंगे वहाँ पे मैं इन सभी की जो पिक्स है, ठीक है, इमेजेस है वो इंट्रोड्यूस कर दूंगा कि आपको यहाँ पे आसानी होगी, आपको पता होगा कि कौन सी जगह कहाँ पे है। क्लियर है। अदरवाइज यहाँ पे मैं बहुत सारी इमेजेस यहाँ पे लेके चलता हूँ, तो यहाँ पे ऑलरेडी पूरी हिस्ट्री कवर हो चुकी है क्लास 11th की, तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो उसके बाद यहाँ पे क्या होता है कि जो सुल्तान मोहम्मद यहाँ पे ख्वारिज्म में रूल करते हैं, तो इनके द्वारा एक बहुत बड़ी मिस्टेक की जाती है। ठीक है, तो इससे पहले हम स्टोरी समझ लेते हैं कि इसके पीछे स्टोरी क्या थी।
तो यहाँ पे जो चंगेज खान होते हैं, अब ये भी बहुत बड़े रूलर होते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो सुल्तान ख्वारिज्म है, ये भी बहुत बड़े यहाँ पे रूलर होते हैं। तो लेकिन अब चंगेज खान को पता है कि यहाँ पे किसके ऊपर डायरेक्ट अटैक करना है, किसके ऊपर नहीं करना। अब यहाँ पे ये भी रूलर बड़े होते हैं, इनके पास भी बहुत सारे एरियाज होते हैं। तो ये क्या करते हैं, ये अपना एक दोस्ती का हाथ बढ़ाते हैं कि नहीं हम इनसे दोस्ती करेंगे। तो पहले ये एक थोड़ी छोटी एक पलटन को यहाँ पे भेजते हैं इनके पास यहाँ पे समझाने के लिए कि हम यहाँ पे मिलके यहाँ पे रूल करेंगे, ठीक है। तो लेकिन यहाँ पे ये मना कर देते हैं, तो ये वापस चली जाती है। फिर यहाँ पे चंगेज़ खान कहते हैं कि नहीं, हमें एक बार और प्रयास करना चाहिए। तो यहाँ पे ये तीन लोगों को यहाँ पे भेजते हैं। तो इनमें से एक मुस्लिम होता है और दो यहाँ पे मंगोलियन यहाँ पे दूसरी यहाँ पे कास्ट के, ठीक है, होते हैं। तो यहाँ पे ये तीनों जने जाते हैं यहाँ पे दूत बन के यहाँ पे सुल्तान मोहम्मद के पास, जो ख्वारिज्म का यहाँ पे रूलर होता है। तो अब यहाँ पे ये क्या करता है, ये जो मुस्लिम होता है इसे तो यहाँ पे इसका गला काट देता है ये, और यहाँ पे ये जो दो यहाँ पे मंगोलियंस यहाँ पे जाते हैं तो इन्हें यहाँ पे गंजा कर देता है, इनके बाल यहाँ पे बिल्कुल ही साफ कर देता है, ठीक है। तो इन्हें वापस भेज देता है। अब यहाँ पे चंगेज खान बहुत ज़्यादा क्रोधित हो जाता है इससे, ठीक है। तो अब इसने यहाँ पे अटैक करा किसके ऊपर, ख्वारिज्म के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे जो कैंपेन चलाया गया था यहाँ पे मंगोल्स के द्वारा, चंगेज खान के द्वारा 1219 से लेके 1221 के बीच में, तो यहाँ पे जितनी भी सिटीज थी यहाँ पे ओटरार हो गया, बुखारा, समरकंद, बाल्ख, गुरगंज, मैरव और निशपुर, ठीक है, या निशापुर हो गया, हेरात हो गया, इन सभी को यहाँ पे कॉन्कर्ड कर लिया जाता है, ठीक है। सो ये मुगल्स में यहाँ पे आ जाते हैं। तो यहाँ पे जो निशापुर होता है, ठीक है, ये क्या करता है यहाँ पे, ये इनकी सत्ता को स्वीकार नहीं करता। तो यहाँ पे जो मंगोल का एक प्रिंस होता है उसे यहाँ पे ये मार देते हैं। तो यहाँ पे क्या किया जाता है कि यहाँ पे जो निशापुर का यहाँ पे पूरा ही यहाँ पे जितनी भी पॉपुलेशन है उस सभी को मारा जाता है। यहाँ पे इवन कि यहाँ के जो कुत्ते बिल्लियाँ भी होते हैं उन्हें भी मार दिया जाता है, क्लियर है। तो ये ऑर्डर दिया जाता है चंगेज खान के द्वारा कि यहाँ पे कोई भी नहीं बचना चाहिए लिविंग बींग्स, ठीक है, सभी को यहाँ पे मार डालो। तो इतना ज़्यादा यहाँ पे बुरा हाल यहाँ पे किया जाता था। सो यहाँ पे जिस एरिया में भी जाते थे, कहीं पे यहाँ पे 18 लाख लोगों को मार दिया, कहीं पे 13 लाख लोगों को मार दिया, ठीक है। तो इस प्रकार का यहाँ पे बुरा हाल किया जाता था चंगेज खान के द्वारा। तो ऐसे में यहाँ पे सुल्तान जो मोहम्मद था, यहाँ पे ख्वारिज्म का जो रूलर था, अब यहाँ पे इस डिस्ट्रक्शन को देख के बहुत ज़्यादा सहम गया था और वो अजरबैजान यहाँ पे भाग गया था, ठीक है। तो अजरबैजान जब वो भाग गया तो यहाँ पे जो मंगोल फोर्सेस हैं उन्होंने यहाँ पे इसका पीछा करना शुरू किया वहाँ पे। तो जब यहाँ पे ये पीछा कर रहे थे, ठीक है, तो यहाँ पे आई थिंक मैंने कुछ इमेजेस यहाँ पे, तो ये जितने भी एरियाज है यहाँ पे, ठीक है, निशापुर हो गया, बाल्ख हो गया, हेरात हो गया, ठीक है, समरकंद हो गया, यहाँ पे ये सारे एरियाज आपको यहाँ पे दिख जाएंगे जो कॉन्कर किए गए थे, ठीक है। उसके बाद ये अजरबैजान, ठीक है, तो यहाँ पे ये भाग जाता है।
तो इसके बाद यहाँ पे क्या होता है, जो मंगोल फोर्सेस इसका पीछा करने लग जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो रशियन फोर्सेस होती है उसे हरा दिया जाता है यहाँ पे, ठीक है। उसे हराने के बाद जो कैस्पियन सी है तो इसे भी यहाँ पे घेरा डाल लिया जाता है मंगोलियन के द्वारा। अब यहाँ पे जो एक दूसरी पलटन होती है, ठीक है, तो मंगोल फोर्सेस यहाँ पे दो हिस्सों में विभाजित होती है। एक तो यहाँ पे जो सुल्तान मोहम्मद होता है यहाँ पे अजरबैजान में भाग जाता है, उसके पीछे चली जाती है, और एक दूसरी जो पलटन होती है मंगोल मंगोल की है चंगेज़ खान की, वो जो इसका बेटा होता है यहाँ पे सुल्तान का जलालुद्दीन, वो अफगानिस्तान चला जाता है। तो ये जो पलटन होती है ये पीछे पीछे अफगानिस्तान फिर सिंध यहाँ पे चली जाती है, ठीक है। तो इसके बारे में हम आगे देखेंगे। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन भी बन जाता है कि जो चंगेज़ खान है वो यहाँ पे उसने इंडिया को टच क्यों नहीं किया, वो मंगोल क्यों वापस चला गया। अब यहाँ पे अगर ज्योग्राफिकल एरिया के पर्सपेक्टिव के अकॉर्डिंग हम देखें, जो ये ऊपर वाला एरिया आपको थोड़ा ठंडा इलाका देखने को मिलेगा, और आपको पता है कि यहाँ पे भारत में कितनी ज़्यादा गर्मी बढ़ती है। अगर नॉर्थ वाला जो हिस्सा आप देखोगे यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ पे जो टेम्परेचर अगर हम आज के टाइम में देखें तो नॉर्थ में यहाँ पे, अब जैसे मैं पंजाब में रहता हूँ तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, अभी जून का महीना चल रहा है, तो यहाँ पे फोर्टी से लेके 44 डिग्री या 45 डिग्री सेल्सियस इतना ज़्यादा यहाँ पे टेम्परेचर है, ठीक है। तो इतनी ज़्यादा गर्मी होने के बावजूद ये इतनी ज़्यादा गर्मी को नहीं यहाँ पे झेल पाएंगे, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे इन्होंने वापस मुड़ना ही स्वीकार किया, ठीक है। एक तो हीट की वजह से, एक नेचुरल हैबिटेट की वजह से, ठीक है, कहीं यहाँ पे बीमारियां वगैरह ना लग जाएं, तो इसी के चलते यहाँ पे ये वापस चले जाते हैं। तो चंगेज़ खान की जो मृत्यु होती है वो 1227 में हो जाती है। इसके बाद यहाँ पे जो अदर अचीवमेंट्स के बारे में देख लेते हैं, तो इनके द्वारा बहुत ज़्यादा एफर्ट्स किए जाते हैं अपनी आर्मी को ऑर्गेनाइज करने के लिए स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन्स के साथ, ठीक है। डिसिप्लिन होना बहुत ज़्यादा जरूरी है, तभी आप यहाँ पे जितनी भी वॉर्स हैं वो जीत पाओगे। अगर यहाँ पे आर्मी में डिसिप्लिन नहीं है तो यहाँ पे वॉर नहीं जीती जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हॉर्स राइडिंग जो स्किल्स थी मंगोल्स तुर्क्स की बहुत ज़्यादा थी, इनकी जो स्पीड थी, इनकी जो मोबिलिटी थी यहाँ पे आर्मी की वो बहुत ज़्यादा थी। यहाँ पे एक जगह से दूसरी जगह जाना था, बहुत ही कम समय में ये पहुँच जाते थे एज कंपैरिजन टू अदर्स, ठीक है, दूसरों के मुकाबले जल्दी पहुँच जाते थे। उसके बाद यहाँ पे जो इनकी तीर अंदाजे की जो एबिलिटीज थी वो बहुत ज़्यादा तेज़ थी। इवन के घोड़े के ऊपर चलते चलते भी यहाँ पे जो निशाना लगाते थे बिल्कुल एक्यूरेट निशाना लगाया जाता था इनके द्वारा। और उसके बाद यहाँ पे जो कैवलरी थी इनकी घुड़सवार यहाँ पे वो भी बहुत ज़्यादा क्विकली एक जगह से दूसरी जगह आसानी से मूव कर जाती थी। जो यहाँ पे जमी हुई जो नदियाँ थी उन्हें हाईवे के तरह इनका इस्तेमाल किया जाता था अपने जो एनिमी सिटीज़ तक पहुँचने के लिए या कैंप तक पहुँचने के लिए, क्लियर है। उसके बाद यहाँ पे जो फोर्टिफिकेशन इन इसे यहाँ पे डिस्ट्रॉय किया जाता था नैप्था बॉम्बार्डमेंट के द्वारा, ठीक है, मतलब कि यहाँ पे बमबारी जो की जाती थी, सो आप देख सकते हैं यहाँ पे इस प्रकार की यहाँ पे बमबारी की जाती थी। यहाँ पे जितने भी एरियाज होते थे उन्हें बिल्कुल ही तहस नहस इनके द्वारा कर दिया जाता था, या यहाँ पे सीज इंजन का इस्तेमाल किया जाता था, ठीक है। यहाँ पे क्या एक पोर्टेबल इक्विपमेंट इनके द्वारा बनाए जाते थे जो कि आसानी से एक जगह से दूसरी जगह ले जाए जाते थे। सो यहाँ पे पत्थर रखा जाता था, ठीक है, यहाँ पे इसे छोड़ देते थे, तो यहाँ पे ये बहुत तेजी के साथ बड़ा सारा पत्थर यहाँ पे दुश्मनों के ऊपर गिरता था, ठीक है, उनके यहाँ पे तहस नहस करने के लिए। तो ये सभी चीज़ें थी यहाँ पे, क्लियर है। सो आई होप आपको इतना समझ में आया होगा। सो चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं। यहाँ पे मंगोल यहाँ पे चंगेज खान के बाद किस प्रकार का था यहाँ पे, ठीक है, मंगोल मतलब कि ये जो देश था वो किस प्रकार की गतिविधियां यहाँ पे देखने को मिली थी, इसके बारे में देखेंगे। सो चंगेज खान के बाद यहाँ पे मंगोल एक्सपेंशन यहाँ पे जारी रहा, ठीक है। यहाँ पे इसे हम दो फेसेस में डिवाइड करते हैं। जो पहला फेस है ये 1236 से लेके 42 तक देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो कॉन्कर्ड एरिया थे यहाँ पे रशियन स्टेपीज हो गया, बुल्गारिया हो गया, कीव, पोलैंड, हंगरी, ये सारे एरियाज आपको देखने को मिलेंगे। 1255 से लेके 1300 तक यहाँ पे जो चाइना को तो पूरा ही इनके द्वारा कॉन्कर कर लिया गया था। ईरान हो गया, इराक हो गया, सीरिया हो गया, इन सभी को यहाँ पे कॉन्कर कर लिया गया था। उसके बाद यहाँ पे जो कैंपेन यहाँ पे वेस्ट में चलाए गए थे यहाँ पे, लेकिन उसे यहाँ पे कंटिन्यू नहीं रख पाए थे ट्वेल्व सिक्सटीज। इसके पीछे क्या कारण है? इसके पीछे तीन कारण है। इन तीनों कारण के आ, में हम देखेंगे तीनों कारण क्या क्या है। फर्स्ट रीजन क्या है यहाँ पे कि जो मंगोल फैमिलीज हैं, अब जैसे कि यहाँ पे मैंने बताया था कि जो यहाँ पे मंगोल रूलर, ठीक है, यहाँ पे चंगेज खान, वो चाहते थे कि जो इनका तीसरा बेटा है वो यहाँ पे आगे रूलर बने। तो यहाँ पे ये चाहते थे कि यहाँ पे जितना भी एरिया है वो सभी यहाँ पे इकट्ठा रहे, ठीक है, मतलब कि इनमें कोई डिवीजन ना हो पाए, तो यहाँ पे साथ में मिलके रूल करें यहाँ पे चारों भाई, ठीक है। तो ऐसा यहाँ पे बोला गया था चंगेज खान के द्वारा, लेकिन अब ऐसा नहीं था। अब यहाँ पे जैसे कि पहले बेटे को यहाँ पे ये वाला एरिया दिया गया, अब इसने अपनी स्वतंत्रता यहाँ पे घोषित कर दी कि यहाँ पे मैं स्वतंत्र हूँ, मैं यहाँ पे इस एरिया के ऊपर रूल करूंगा। तो इस जो दूसरा था उसने यहाँ पे स्वतंत्रता इंडिपेंडेंस यहाँ पे डिक्लेयर कर दी, चौथे ने भी है, ठीक है। तो इसी प्रकार तो ये कारण यहाँ पे देखने को मिला है इंटरेस्ट इन ऑफिस होल्डिंग, मतलब कि वो अपने राज्य को होल्ड करने के इच्छुक थे, ठीक है। मंगोल जो फैमिली थी यहाँ पे, जो डिसेंडेंट थे यहाँ पे, जो जोची एंड उगुडेई, तो इनके द्वारा ये डिक्लेयर कर दिया गया। दूसरा रीजन क्या था कि यहाँ पे जो तोलियत ब्रांच जो थी यहाँ पे चंगेज खान की, यहाँ पे डिसेंडेंट की, ये बहुत ज़्यादा पावरफुल हो चुकी थी एज कंपैरिजन टू यहाँ पे जो जोची और उगुडेई, इनसे बहुत ज़्यादा पावरफुल हो चुके थे। अब यहाँ पे जो मोंग के जो थे, ठीक है, यहाँ पे ये डिसेंडेंट थे यहाँ पे जो किसके, तुल्लू के, ठीक है। तो यहाँ पे ये चंगेज खान के यंगेस्ट सन होते हैं तुल्लू, ठीक है। तो इसके यहाँ पे आगे वंशज होते हैं। तो यहाँ पे जो मिलिट्री कैंपेन यहाँ पे चलाया जाता है बिल्कुल ही एनर्जेटिकली वे के साथ चलाया जाता है ईरान के ऊपर, ठीक है। यहाँ पे ट्वेल्व फिफ्टी के जो दशक होता है। सो यहाँ पे जो तुलुइद, यहाँ पे इनका जो इंटरेस्ट होता है वो धीरे धीरे चाइना की तरफ आकर्षित होना शुरू हो जाता है। तो ट्वेल्व जो सिक्सटी का यहाँ पे दशक होता है, तो यहाँ पे जितनी भी ये ईरान की तरफ यहाँ पे फोर्सेस वगैरह थी वो यहाँ पे भेज देते हैं चाइना की तरफ, ठीक है। तो यहाँ पे जो कमजोर या जो इनकी आर्मी होती है यहाँ पे, ठीक है, तुलुइद की, वो यहाँ पे ईरान में ही रखते हैं। तो यहाँ पे ये शिफ्ट कर देते हैं चाइना की तरफ यहाँ पे, ठीक है। तो इसके बाद यहाँ पे जो इजिप्टन यहाँ जो इजिप्ट की यहाँ पे जो मिलिट्री होती है वो क्या करती है, मंगोल फोर्सेस को हरा देती है वहाँ से। तो ठीक है, एक दूसरा रीज़न ये देखने को मिलेगा। तीसरा रीज़न क्या देखने को मिलेगा कि यहाँ पे जो जोची और यहाँ पे तुलुइद, यहाँ पे जो आगे जो इनके वंशज हुआ करते थे, तो उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट बहुत ज़्यादा देखने को मिला रशियन ईरानियन जो सीमा थी यहाँ पे, जिसकी वजह से यहाँ पे जो जोचिस थे यहाँ पे, तो इनका जो इंटरेस्ट था यहाँ पे जो यूरोपियन कैंपेन्स इनके द्वारा चलाए गए थे वहाँ से हटके ये रशियन की तरफ यहाँ पे ये आकर्षित हो जाते हैं, ठीक है। तो इसकी वजह से यहाँ पे ये जो वेस्ट की तरफ, ठीक है, तो मंगोलिया तो यहाँ पे, ठीक है, देखने को मिलेगा। ये जो वेस्टर्न वाला हिस्सा था यहाँ पे यूरोप की तरफ, इनका जो इंटरेस्ट है यहाँ से ख़त्म हो जाता है। ये क्या करते हैं यहाँ पे नॉर्थ के ऊपर यहाँ पे लगे रहते हैं, ठीक है, या यहाँ पे ईस्ट की तरफ ये लगे रहते हैं। तो ये सब कुछ यहाँ पे हमने देखा। उसके बाद हम यहाँ पे social, political and military organisation के बारे में देख लेते हैं। सो शुरुआत में क्या होता है कि जो मिलिट्री था यहाँ पे, जो कॉम्बिनेशन था मंगोल्स का, तुर्क्स का यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे धीरे धीरे जो अदर मेंबर्स यहाँ पे ट्राइब के जो मेंबर्स होते हैं उन्हें भी मिलिट्री में इंक्लूड किया जाता है। इसको क्या बोला जाता है, इसे हिट्रोजीनस बोला जाता है। हिट्रो मतलब क्या होता है यहाँ पे डिफरेंट, ठीक है, यहाँ पे डिफरेंट मतलब कि अलग अलग यहाँ पे समुदाय के लोग या ट्राइब के लोग यहाँ पे आर्मी में आ रहे हैं। तो यहाँ पे दो तरह के आपको देखने को मिलेंगे, एक तो यहाँ पे तुर्किक उइगुर, तो ये देखने को मिलेंगे। तो इन्होंने यहाँ पे अपनी इच्छा से ही जो यहाँ पे मंगोल के रूलर से उनकी यहाँ पे सत्ता को स्वीकार कर लिया था, ठीक है, बिना किसी लड़ाई झगड़े के। दूसरे वो लोग थे जिन्हें डिफीटेड पीपल बोला जाता है या जिन्हें कैरी आर्ट्स बोला जाता है, ठीक है। तो इसके बारे में हमने देखा था कि जो ओंग खान इनका यहाँ पे शासक हुआ करता था। तो यहाँ पे जो इनकी आर्मी थी उन्हें ऑर्गेनाइज किया गया था, जो कि यहाँ पे जो स्टेपिस सिस्टम था पुराना डेसिमल यूनिट्स में, इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे इनकी मिलिट्री को यहाँ पे रखा गया था। सो इसमें क्या था कि यहाँ पे इसमें तुमान मतलब कि यहाँ पे टेन थाउजेंड सोल्जर्स का यहाँ पे एक बहुत बड़ा ग्रुप हुआ करता था।
इसे यहाँ पे दस हिस्सों में यहाँ पे विभाजित किया हुआ था, दस हिस्सों में यहाँ पे देखने को मिलता था यहाँ पे। सो दस से आप इसे डिवाइड कर दो तो यहाँ पे कितना होगा, यहाँ पे थाउजेंड थाउजेंड का यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। ये भी थाउजेंड, ये भी थाउजेंड, ये भी थाउजेंड, ये भी थाउजेंड, तो इस प्रकार के यहाँ पे ग्रुप। आगे जो थाउजेंड थाउजेंड के ग्रुप थे, आगे इन्हें फिर से यहाँ पे डिवाइड किया गया था हंड्रेड हंड्रेड के ग्रुप्स में। आगे ये जो हंड्रेड का ग्रुप है इन्हें दस दस के ग्रुप में यहाँ पे डिवाइड किया गया था, ठीक है। तो ये यहाँ पे था डेसिमल यूनिट इनका, क्लियर है। तो यहाँ पे इस प्रकार की इनकी यूनिट देखने को मिलती थी। अगर कोई भी यहाँ पे सैनिक अगर वो अपनी इच्छा से यहाँ पे मूव करता है एक जगह से दूसरी जगह बिना किसी की परमिशन के, तो उसे बहुत ही कठोर सजा यहाँ पे दी जाती थी। सो जो मिलिट्री हेड होता था उसे नोयान बोला जाता था। और यहाँ पे जो फोर सन हुआ करते थे यहाँ पे चंगेज़ खान के, तो इनके अंडर ये काम किया करते थे जो नोयान हुआ करते थे। सो चंगेज़ खान यहाँ पे इनके द्वारा जो एक सिस्टम बनाया गया था, इसमें यहाँ पे जो लोगों की भर्ती की जाती थी वो उनकी एबिलिटी के ऊपर यहाँ पे, उनकी स्किल्स के ऊपर यहाँ पे की जाती थी, ठीक है। यहाँ पे रिक्रूट किया जाता था, ना कि ऐसे कि यहाँ पे कोई बर्थ से यहाँ पे बहुत ज़्यादा अमीर फैमिली से यहाँ पे जन्म ले रहा ले रहा है, चलो इसे यहाँ पे प्रशासन में यहाँ पे शामिल कर लिया जाए या मिलिट्री में शामिल कर लिया जाए, ऐसे नहीं था। सो चंगेज़ खान ने इस प्रकार का सिस्टम बनाया था कि यहाँ पे जो उसकी एबिलिटी के अनुसार ही उसे यहाँ पे एंट्री मिलेगी, अदरवाइज नहीं मिलेगी, क्लियर है। तो यहाँ पे जो कुछ लोग थे यहाँ पे, सो वो यहाँ पे जो चंगेज़ खान को यहाँ पे वफादारी से यहाँ पे इनकी सेवा किया करते थे चंगेज़ खान, तो यहाँ पे इन्हें टाइटल दिए गए थे उनके सम्मान में। तो यहाँ पे कि हाँ कि चंगेज़ खान जो उनका मास्टर है यहाँ पे उससे क्लोज रिलेशंस हैं यहाँ पे, ठीक है। एक तो यहाँ पे जो ब्लड ब्रदर्स, एक ये टाइटल दिया गया था ब्लड ब्रदर्स का, जिसे अंडा भी बोला जाता है। और एक यहाँ पे जो उनके बॉन्ड्समैन हुआ करते थे, बॉन्ड्समैन मतलब कि जो उनके दास हुआ करते थे, ठीक है, जो बहुत ही ज़्यादा वफादार हुआ करते थे, उन्हें नौकर बोला जाता था, ठीक है। तो इस प्रकार की यहाँ पे ये मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे देखने को मिलती थी। सो चलिए नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में देख लेते हैं, ठीक है, पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन। सो <clears throat> तो चलिए यहाँ पे असेंबली जो थी यहाँ पे चीफ्टन्स की, मतलब कि जो यहाँ पे मुखिया हुआ करते थे, ठीक है, उन्हें क्या बोला जाता था, उन्हें क्विल्टाइज यहाँ पे बोला जाता था। सो उनके द्वारा यहाँ पे जो डिसीजन लिए जाते थे फैमिली या स्टेट्स के रिगार्डिंग, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे जो कैंपेन्स इनके द्वारा चलाए जाएंगे कि कहाँ पे युद्ध करना चाहिए, अभी यहाँ पे स्थिति सही है या नहीं, वहाँ पे हम युद्ध कर सकते हैं, अभी वो जो यहाँ पे पड़ोसी देश है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, इस प्रकार की रणनीति बनाई जाती थी। या जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ प्लंडर, मतलब जो लूट का माल है वो किस प्रकार से यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट करना है, और पैस्चर लैंड्स, ठीक है, इसके ऊपर, और यहाँ पे सक्सेशन, मतलब कि यहाँ पे जो उत्तराधिकारी होगा, जैसे ये राजा है इसके बाद यहाँ पे कौन बनेगा, किसमें ज़्यादा स्किल्स है, ठीक है, जो राजा के आगे पुत्र हुआ करते थे, सन हुआ करते थे।
तो यहाँ पे जो सिविल सिस्टम यहाँ पे था वो उल्लू सिस्टम के बेसिस के ऊपर था। तो यहाँ पे जो चंगेज खान था, अब यहाँ पे जो रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे दी गई थी यहाँ पे कि जो न्यूली कॉन्कर्ड एरियाज होंगे यहाँ पे उसे जो गवर्न करना है, ठीक है, यहाँ पे लोगों को, तो यहाँ पे इनके जो चार सन है इनके अंडर हुआ करेंगे। तो जो सबसे बड़े बेटे थे यहाँ पे जो जिनका नाम था जूची, ठीक है, तो इसे यहाँ पे जो रशियन स्टेपीज है यहाँ पे ये वाला एरिया यहाँ पे दिया गया था, ठीक है। और जो उसके दूसरे बेटे थे यहाँ पे जिनका नाम चागताई, तो यहाँ पे इन्हें ट्रांस ऑक्सियाना और यहाँ पे जो पामीर माउंटेन का नॉर्थ वाला जो हिस्सा है वो दिया गया था। और यहाँ पे जो चंगेज खान, अब इन्होंने कहा था कि जो इनके तीसरे सन है उगुडेई, तो यहाँ पे इन्हें आगे राजा बनाया जाएगा, ग्रेट खान बनाया जाएगा, ठीक है। जो राजा होता था उसे ग्रेट खान भी बोला जाता था। और यहाँ पे तो इसने क्या किया था, जो काराकोरम यहाँ पे इसे अपनी कैपिटल बनाया था, क्लियर है। तो सबसे जो छोटे यहाँ पे बेटे थे यहाँ पे चंगेज खान के, वो थे तुल्लू। तो यहाँ पे जो मंगोल की यहाँ पे जो पैतृक यहाँ पे जमीन थी यहाँ पे वो सारी यहाँ पे मंगोलिया की वो इन्हें दी गई थी यहाँ पे जो इनके छोटे बेटे थे तुल्लू, ठीक है। तो चंगेज खान यहाँ पे चाहते थे कि जो इनके बेटे हैं यहाँ पे वो कोलेक्टिवली यहाँ पे एम्पायर को संभाले, मतलब कि जितना भी एम्पायर है ऐसे नहीं कि यहाँ पे डिवीजन हो जाए, वो ये बिल्कुल भी नहीं चाहते थे। इसके बाद यहाँ पे मिड थर्टीन सेंचुरी के बाद यहाँ पे क्या होता है, तो यहाँ पे जितने भी यहाँ पे जो भाई थे, अब इन्हें यहाँ पे जो विरासत मिली थी वो सभी यहाँ पे इकट्ठी मिली थी, यहाँ पे पूरा एरिया मिला था। लेकिन धीरे धीरे यहाँ पे इनके बीच में यहाँ पे ये अलग यहाँ पे कर दिया गया था, मतलब कि इन्होंने अपना जो हिस्सा था वो डिवाइड कर दिया गया था कि हाँ ये जो सबसे पहले यहाँ पे इनके अंडर है, ये इनके अंडर है, ठीक है। तो इन्होंने डिवीजन ला दी थी। तो यहाँ पे जो तुल्लू के यहाँ पे डिसेंडेंट है, जो वंशज है, तो इन्होंने चाइना और ईरान के ऊपर यहाँ पे रूल किया और इन्होंने आगे जो अपने अलग से यहाँ पे जो डायनेस्टी है वो शुरू की, ठीक है। जो पहले डायनेस्टी थी उसे छोड़ दिया, आगे इन्होंने अपनी एक नई डायनेस्टी शुरू की जो तुलु डायनेस्टी थी। इसने यहाँ पे युआन और इल खानीद डायनेस्टी शुरू की थी अपनी, क्लियर है। और उसके बाद यहाँ पे जो डिसेंडेंट थे यहाँ पे जूची के, इन्होंने भी अपनी एक अलग से डायनेस्टी शुरू की जिसका नाम था गोल्डन होर्ड। तो यहाँ पे इन्होंने जो रशियन स्टैपिज वाले एरिया यहाँ पे रूल किया। और यहाँ पे जो तुलुइत ब्रांच थी इन्होंने यहाँ पे क्या किया, ठीक है, ये जो तुलु वाले जो थे, ठीक है, यही तुलुइत जो ब्रांच थी, इन्होंने नए नए इतिहासकार, ठीक है, इनको यहाँ पे अपॉइंट करना शुरू किया कि यहाँ पे जो history है वो बनाई जाए, फिर से लिखी जाए। तो चंगेज़ खान की, ठीक है, यहाँ पे इतना ज़्यादा डिटेल में नहीं जाते थे पास्ट में, लेकिन हाँ चंगेज़ खान की जैसे history होगी या प्रेजेंट जो इनके यहाँ पे रूलर्स हैं, ठीक है, तो इनकी यहाँ पे history ये लिखवाया करते थे।
तो जैसे जो चंगेज़ खान होता था, जैसे कि मैंने पहले बताया था, वो क्या करता था, जहाँ पे भी जाता था बहुत सारी लूट पाट यहाँ पे की जाती थी और बहुत सारे लोगों को यहाँ पे सभी को मार दिया जाता था। लेकिन यहाँ पे जो इतिहासकार होते थे, ठीक है, या हिस्टोरियंस जो होते थे, या जो इंजीनियर्स होते थे, या आर्टिक्राफ्ट्स होते थे, इन्हें छोड़ दिया जाता था क्योंकि इनकी बहुत ज़्यादा कमी हुआ करती थी। सो चंगेज़ खान इन्हें अपने साथ रख लेता था और जितने भी दूसरे यहाँ पे आम जनता होती थी उन्हें मार दिया जाता था, ठीक है। तो इस प्रकार का यहाँ पे विध्वंस यहाँ पे चंगेज़ खान के द्वारा किया गया था। तो चलिए अभी हम कहाँ थे यहाँ पे, तो अपॉइंटेड न्यू हिस्टोरियंस, ठीक है, यहाँ पे अपॉइंट किए गए थे। और यहाँ पे जो तुलिद ब्रांच है इनका चाइना और ईरान के ऊपर यहाँ पे रूल इनके द्वारा किया गया था। सो पर्शियन जो क्रॉनिकल्स थे यहाँ पे जो प्रोड्यूस किए गए थे यहाँ पे इल खानीद के द्वारा, ठीक है, तो यहाँ पे इन्होंने जो लेट थर्टीन सेंचुरी यहाँ पे इसमें डिटेल में बताया कि यहाँ पे किस प्रकार से यहाँ पे पूरा ही यहाँ पे खून खराबा यहाँ पे किया गया था, यहाँ पे, ठीक है, जेनोसाइड यहाँ पे किया गया था। तो यहाँ पे ग्रेट खान के द्वारा, ठीक है, मतलब कि यहाँ पे जो चंगेज़ खान के द्वारा, और यहाँ पे जो बातें हैं वो बढ़ा चढ़ा के यहाँ पे बोली जाती थी, ये सब कुछ यहाँ पे लिखा गया था। जो सीटाडेल को यहाँ पे डिफेंड किया जा रहा था 400 सोल्जर्स के द्वारा बुखारा का, ठीक है, लेकिन यहाँ पे जो इल खानिद यहाँ पे क्रोनिकल्स है उसमें बताया गया कि जो तीस हजार सोल्जर्स हैं उनके द्वारा किस प्रकार से यहाँ पे अटैक किया गया था, यहाँ पे मारा गया था बहुत सारे यहाँ पे, ठीक है, लोगों को। यहाँ पे सिटाडेल क्या होता है, यहाँ पे दुर्ग को बोला जाता है, क्लियर है। उसके बाद यासा, यासा क्या होता है, यहाँ पे एक legal code of Genghis Khan, तो इसे यहाँ पे लागू किया गया था। यहाँ पे जो कुरिलटाई यहाँ पे 1206 में देखने को मिली, तब इसे यहाँ पे लागू किया गया था। सो अर्ली टाइम पीरियड में यहाँ पे जो यासा का नाम था क्या था, यहाँ पे यसाक, इसका नाम था यसाक। तो इसका मतलब जैसे लॉ, डिग्री या ऑर्डर, ठीक है, यहाँ पे इसका मतलब ये हुआ करता था। सो इसे यहाँ पे जो इस्तेमाल किया जाता था, इस पे क्या क्या इंक्लूड हुआ करता था कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव रेगुलेशन यहाँ पे चलाना है, कि जो आर्मी हो गया या पोस्टल सिस्टम हो गया, ये सब कुछ यहाँ पे डिटेल में लिखा हुआ था। और यहाँ पे जो कस्टमरी जो ट्रेडिशंस थे यहाँ पे मंगोल ट्राइब्स के, उन सभी को यहाँ पे कंपाइल किया हुआ था, ठीक है, जो पुराने यहाँ पे ट्रेडिशंस वगैरह थे, इन सभी को यहाँ पे जो एक लॉ होता है, जो एक कॉन्स्टिट्यूशन होता है, ठीक है, तो ये सब कुछ यहाँ पे यासा में देखने को मिलेगा। तो उसके बाद सोशल ऑर्गेनाइजेशन के बारे में देखें तो यहाँ पे जो कैंपेन यहाँ पे first half of the thirteen century, मतलब कि 1201 से लेके 50 तक, 1250 तक यहाँ पे जो कैंपेन चलाए गए थे, यहाँ पे सिटीज़ को डिस्ट्रॉय कर दिया गया था, एग्रीकल्चर जो लैंड थी उसे भी बिल्कुल तहस नहस कर दिया गया था, ट्रेड और हैंडीक्राफ्ट जो थे यहाँ पे प्रोडक्शन उसे भी यहाँ पे नष्ट कर दिया गया था इनके द्वारा। लोगों को यहाँ पे मारा गया था, बहुत सारे लोगों को यहाँ पे स्लेव बना लिया गया था। और यहाँ पे जो लोग हुआ करते थे, बेशक वो अमीर लोग हो या बेशक वो किसान हो, ठीक है, सभी को यहाँ पे सफ़र करना पड़ता था।
और यहाँ पे जो इकोलॉजिकल डिवास्टेशन यहाँ पे देखने को मिलती थी, तबाही, ठीक है, यहाँ पे जो अंडरग्राउंड कैनाल थी जिसे कैनट्स के नाम से भी जाना जाता था, अंडरग्राउंड कैनाल से यहाँ पे ईरान में आपको इस प्रकार की बहुत सारी देखने को मिलेंगी, ठीक है, जो ये बनाई जाती थी। तो इसमें क्या था कि यहाँ पे जो ईरानियन प्लेटू, ठीक है, जो अरिड ईरानियन प्लेटू यहाँ पे, तो यहाँ पे जब इनके द्वारा हमला किया जाता था उसके बाद यहाँ पे कोई रिपेयर वगैरह यहाँ पे या मेंटेनेंस वगैरह बिल्कुल भी नहीं की जाती थी, ये जो कैनाल्स हुआ करती थी। क्लियर है? जस्ट मिनट। हम्म तो यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं की जाती थी इनकी रिपेयर, तो जिसकी वजह से यहाँ पे धीरे धीरे ये बंजर भूमि में बदलते रहे। बंजर भूमि से ये बाद में डेजर्ट एरिया का रूप इनके द्वारा ले लिया गया था, ठीक है। तो इकोलॉजिकल यहाँ पे पर्यावरण की यहाँ पे तबाही बहुत ज़्यादा देखने को मिली। उसके बाद नोमैडिक वर्सेस सेडेंट्री, ठीक है, तो 1230 का जो दशक था यहाँ पे मंगोल्स ने क्या करा, जो चीन डायनेस्टी यहाँ पे नॉर्थ चाइना में इसे हरा दिया था। और यहाँ पे जो एक स्ट्रॉन्ग ग्रुप था यहाँ पे मंगोल लीडर्स का, तो इन्होंने कहा कि यहाँ पे जितने भी किसान हैं इन सभी का यहाँ पे मैसेकर यहाँ पे किया जाना चाहिए, मतलब कि सभी को मार देना चाहिए। तो ये जितनी भी इनकी यहाँ पे खेती की जो ज़मीन होगी इसे हम कन्वर्ट कर देंगे किसमें, जो पैस्चर लैंड है, ठीक है, मतलब चारागाह जो भूमि है उसमें हम इसे तब्दील कर देंगे। तो ये बात बोली गई, ठीक है। तो इसी प्रकार से यहाँ पे चलता रहा ये सिस्टम। जो भी यहाँ पे ये पीजेंट्री हुआ करते थे, किसान हुआ करते थे, इन्हें मारा जाता था। लेकिन 1270 का जो दशक था, टाइम पीरियड था, ठीक है, जब 1270s यहाँ पे ये जो ऐसे लिखा जाता है इसका मतलब होता है टाइम पीरियड ऑफ 10 इयर्स, ठीक है, तो इसमें आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पे जो साउथ चाइना था इसे अनेक्स कर लिया गया था मंगोल एम्पायर्स के द्वारा। चंगेज खान का जो आगे जो ग्रैंडसन था यहाँ पे क्यूबलाई खान, तो यहाँ पे इसने क्या करा, इसने किसानों को प्रोटेक्ट करने की कोशिश की और सिटीज़ को भी। तो इसने यहाँ पे अपनी अपनी बातें यहाँ पे रखी कि हमें इन्हें नहीं मारना चाहिए। तो ट्वेल्व नाइन्टीज़ का जो दशक था, मंगोल रूलर यहाँ पे जो ईरान के जो थे यहाँ पे गाजन खान, ठीक है, तो यहाँ पे इनो ये भी क्या थे यहाँ पे चंगेज़ खान के डिसेंडेंट थे। यहाँ पे जो यंगेस्ट जो सन थे यहाँ पे तुलू, ठीक है, उनके आगे ये वंशज थे। तो इन्होंने भी अपने फैमिली मेंबर्स या जो अदर जनरल्स थे उन्हें वार्न किया कि यहाँ पे पीसेंट्री जो है किसान है उन्हें नहीं लूटा जाएगा, उन्हें नहीं मारा जाएगा, क्योंकि आफ्टर ऑल यहाँ पे जो किसान है वो क्या कर रहे हैं, वो खाना उगा रहे हैं, ठीक है, यहाँ पे फूड यहाँ पे उगा रहे हैं पूरी सोसाइटी के लिए। अगर तो हम इन्हें मारते रहेंगे तो आने वाले समय में जो फूड होगा उसकी बहुत ज़्यादा कमी देखने को मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पे इस बात से यहाँ पे इनके द्वारा इनका समर्थन किया गया था। क्लियर है? तो चलिए नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं। खुरासान यहाँ पे आई थिंक आया था, खुरासान, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। खुरासान जो हमने इकोलॉजिकल डिवास्टेशन यहाँ पे बारे में बात की थी, ठीक है, ईरान में, तो खुरासान का यहाँ पे ये वाला जो एरिया आपको ये वाला देखने को मिलेगा खुरासान, ठीक है। तो मैप यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पे मैं मेनली यूपीएससी के लिए यहाँ पे डिटेल में कवर कर रहा हूँ, सो इसलिए यहाँ पे मैं मैप्स बहुत ज़्यादा इंट्रोड्यूस करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे डेवलपमेंट, यहाँ पे ट्रेड कम्युनिकेशन मंगोलिया में देख लेते हैं। सो यैम, यैम क्या है, यहाँ पे चंगेज़ खान के द्वारा एक यहाँ पे कोरियर सिस्टम बहुत तेजी के साथ यहाँ पे जो एक जगह से दूसरी जगह यहाँ पे जाता था, यहाँ पे पोस्ट वगैरह कोई भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे दे, देनी है, ठीक है, तो एक कोरियर सिस्टम यहाँ पे लागू किया गया था जिसे यैम बोला जाता था। उसके बाद कुबरुक टैक्स, तो यहाँ पे कम्युनिकेशन सिस्टम की मेंटेनेंस के लिए यहाँ पे जो एक दसवां हिस्सा यहाँ पे जो इनके हर्ड का होता था, मतलब कि हॉर्सेस का यहाँ पे या पशुओं का जो होता था, दसवां हिस्सा लोगों के द्वारा यहाँ पे दिया जाता था। ये इनकी अपनी खुशी के लिए भी दिया जाता था, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो मेंटेनेंस यहाँ पे ऑब्वियस कम्युनिकेशन सिस्टम जो कोरियर सिस्टम इनके द्वारा लागू किया गया था इनकी मेंटेनेंस के लिए, तो ये जो टैक्स यहाँ पे प्रोवाइड करते थे दसवां हिस्सा है, तो इसे कुबरुक टैक्स यहाँ पे बोला जाता था। उसके बाद बाज टैक्स, यहाँ पे कम्युनिकेशन और यहाँ पे ट्रैवल को आसान बनाने के लिए यहाँ पे तो मंगोल रिजाइम के द्वारा कि यहाँ पे जो ट्रैवलर्स हैं वो एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं तो उन्हें यहाँ पे पास दिए जाते थे, ठीक है। यहाँ पे जो पास दिए जाते थे मतलब कि रास्ते में इन्हें कोई भी परेशानी ना हो, इनकी सुख सुविधाओं का ध्यान रखा जाएगा, तो इसीलिए यहाँ पे इनके द्वारा बाज टैक्स यहाँ पे दिया जाता था लोगों के द्वारा। क्लियर है, तो ये था। सो यहाँ पे पर्शियन में इसे पैजा यहाँ पे बोला जाता है और यहाँ पे जॉर्ज बोला जाता है मंगोलियन में, ठीक है। यहाँ पे ये जो पास यहाँ पे दिया जाता है। सो लास्ट कंक्लूजन के बारे में देख लेते हैं अभी हम। सो कंक्लूजन, यहाँ पे हम जो कंक्लूजन देखेंगे according to the world politics के लेवल के ऊपर देखेंगे कि क्या था। तो यहाँ पे जो मंगोल्स हैं, अब मंगोल्स के द्वारा जो चंगेज खान बहुत ही ग्रेटेस्ट यहाँ पे लीडर हुआ करते थे, ठीक है। अगर हम देखें यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ब्रूटल यहाँ पे रूलर थे, बहुत ज़्यादा यहाँ पे मार काट यहाँ पे की गई थी, लेकिन जो मंगोल्स हैं उनके लिए बहुत ही अच्छे ये लीडर हुआ करते थे। क्यों हुआ करते थे? क्योंकि यहाँ पे पहले जो जितनी भी ट्राइब्स थी वो अलग अलग यहाँ पे हिस्सों में विभाजित थी, ठीक है। इन सभी ट्राइब्स को यहाँ पे इकट्ठा किसने किया था? ये चंगेज़ खान ने यहाँ पे किया था, ठीक है। जैसे यहाँ पे मोती होते हैं ना, यहाँ पे अलग अलग बिखरे हुए हैं, उनकी एक माला यहाँ पे जो बनाई थी वो किसने बनाई थी यहाँ पे? वो चंगेज़ खान ने बनाई थी। और यहाँ पे जो इंटरनल ट्राइब्स में यहाँ पे वॉर चल रही थी उससे भी यहाँ पे ख़त्म किया था चंगेज़ खान ने। और यहाँ पे जो चाइनीज़ एक्सप्लोइटेशन यहाँ पे किया जा रहा था उससे भी यहाँ पे बचाया गया था चंगेज़ खान के द्वारा ही, ठीक है। तो ये सब, और यहाँ पे जो खुशहाली लाई गई थी और यहाँ पे जो ट्रेड रूट्स को फिर से रिस्टोर किया गया था, मार्केट्स को फिर से रिस्टोर किया गया था यहाँ पे। अब यहाँ पे जो दूर दूर के जो ट्रैवलर, जो ट्रेडर्स यहाँ पे ये भी बहुत ज़्यादा आकर्षित हो रहे थे, ये सब कुछ यहाँ पे चंगेज़ खान के द्वारा ही हुआ था।
सो चंगेज़ खान के द्वारा यहाँ पे क्या था कि यहाँ पे डाइवर्स यहाँ पे बॉडी देखने को मिली थी लोगों की यहाँ पे, मतलब कि यहाँ पे चंगे यहाँ पे जो मंगोल है यहाँ पे अलग अलग समुदाय के यहाँ पे लोग देखने को मिलते थे। ये रिलीजियस जो पॉलिटिक्स में बिल्कुल भी इंटरफेयर नहीं किया करते थे, ठीक है। यहाँ पे इनके जितने भी ये प्रशासक यहाँ पे जो थे यहाँ पे वो अलग अलग यहाँ पे धर्मों से बिलोंग करते थे, ठीक है, जैसे शामन, बुद्धिस्ट, क्रिश्चियन, ठीक है, इवेंचुअली इस्लाम हो गया, ठीक है। लेकिन इन्होंने कभी भी पर्सनली कोई भी यहाँ पे अटैक नहीं किया कि यहाँ पे आप इस धर्म को फॉलो करो, ठीक है। तो ये चीज़। उसके बाद यहाँ पे जो मंगोल एडमिनिस्ट्रेशन था यहाँ पे ये मल्टी एथनिक मल्टी लिंग्विल, ठीक है, मतलब कि जो बहुत सारी यहाँ पे भाषाएं बोलते हो, ठीक है, भाषाएं बोलते हो, मल्टी लिंगुअल। उसके बाद मल्टी रिलीजियस, ठीक है, यहाँ पे रिजाइम ये देखने को मिलता था जहाँ पे कोई भी डिस्क्रिमिनेशन या भेदभाव नहीं किया जाता था। उसके बाद यहाँ पे जो तैमूर, तैमूर यहाँ पे एक अनदर मोनार्क यहाँ पे हुआ करते थे। अब यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड थे कि ये पूरे यहाँ पे यूनिवर्स के ऊपर, ठीक है, यूनिवर्स इन द सेंस मतलब जितना भी ये मंगोल इनके एरिया अंडर आया करता था उन सभी के ऊपर ये रूल करें, ठीक है। लेकिन यहाँ पे इसमें बहुत ज़्यादा हेजिटेट थी, क्यों थी यहाँ पे कि अपने आप को ये मोनार्क यहाँ पे इन्होंने नियुक्त नहीं किया, ठीक है, या नहीं बन पाई। तो ये था कि यहाँ पे ये चंगेज़ खान के वंशज नहीं थे, तो इसी वजह से इनके भीतर यहाँ पे एक झिझक यहाँ पे रहा करती थी, हेसिटेशन रहा करती थी, जिसकी वजह से यहाँ पे रूलर नहीं बन पाए। लेकिन हाँ, जब ये सन इन लॉ बन गए, जब इन्होंने यहाँ पे शादी की यहाँ पे मंगो जो चंगेज़ खान के वंशज में ही, तब यहाँ पे इन्होंने यहाँ पे रूल करना शुरू किया था, ठीक है। तो आप लोगों ने देखा होगा कि यहाँ पे तैमूर के द्वारा यहाँ पे भारत के ऊपर जो अटैक किया था, बहुत ज़्यादा यहाँ पे ये लूट के ये सामान यहाँ पे अपने वापस यहाँ पे देश में ले गया था। तो ये हमने देखा था मिडीवल history जो यूपीएससी के, वहाँ पे हमने डिटेल में इसके बारे में कवर किया था। तो आगे यहाँ पे कुछ यहाँ पे टाइमलाइंस हैं, सो वीडियो को पॉज करके आप देख लेना जितना भी अभी हमने कवर किया है। यहाँ पे इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे एक अनदर यहाँ पे, ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं वीडियो को पॉज करके। सो इसी के साथ हमारा चैप्टर यहाँ पे फिनिश होता है। सो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कर देना। सो बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है चैप्टर बनाने के लिए, नोट्स बनाने के लिए, ठीक है, पूरे यहाँ पे एक या दो दिन यहाँ पे लग जाते हैं एक चैप्टर यहाँ पे पूरा कवर करने के लिए। सो अपने आसपास सफाई रखें, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे उगाएं, ग्रीन इंडिया की तरफ मूव करना यही हमारा लक्ष्य है। सो जय हिंद, have a fantastic day.